Hello दोस्तों, ये है हीरो की H F deluxe I three S और hf 100। तो आज इस वीडियो में मैं दोनों को compare करने वाला हूँ। hf deluxe और hf 100 दोनों में क्या-क्या अंतर दिए हैं, क्या-क्या फीचर्स इसमें आपको मिल जाते हैं, कौन सी आपको लेनी चाहिए और इन दोनों की ऑन रोड कीमत कितनी है, ये सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिल जाएगी। तो सबसे पहले हम इसके फ्रंट से स्टार्ट कर लेते हैं। अगर आप hf deluxe की तरफ देखोगे तो इसके वाइजर के ऊपर आपको मिल जाता है हीरो का थ्री में लोगो, साइड में आपको ग्राफिक्स की पट्टी भी मिल जाती है और इसकी हेडलाइट की जो यूनिट है वो आपको दोनों में सेम देखने को मिल जाती है, जैसा कि यहाँ से आप देख सकते हैं। अगर आप hf 100 की तरफ देखोगे तो यहाँ पर आपको हीरो का स्टिकर मिलता है और यहाँ पर आपको जो है और वाइजर के ऊपर ग्राफिक्स नहीं मिलते हैं और हेडलाइट की और इंडिकेटर आपको सेम मिलते हैं। अब इसके व्हील एरिया की बात करें तो hf 100 में आपको ब्लैक कलर के एलॉय व्हील मिल जाते हैं, सस्पेंशन भी आपको ब्लैक कलर के मिल जाते हैं और मडगार्ड के ऊपर आपको कोई भी लोगो स्टिकर देखने को नहीं मिलता है। जबकि hf deluxe की तरफ चलें तो यहाँ पर आपको मडगार्ड के ऊपर आपको आई बी एस का लोगो मिल जाता है, सिल्वर कलर के और एलॉय व्हील और सस्पेंशन देखने को मिल जाते हैं। और इन दोनों के जो टायर हैं वो आपको दो पचहत्तर अठारह के मिल जाते हैं, जो कि आपको ट्यूब वाले टायर मिलते हैं। अब बात करें इसके ग्राफिक्स को लेकर तो hf deluxe के फ्यूल टैंक के ऊपर आपको हीरो की ब्रांडिंग और बड़े से ग्राफिक्स देखने को मिल जाते हैं और यहाँ भी आपको hf deluxe और i3s की ब्रांडिंग और पावर स्टार्ट और प्रोग्रामेड एफ आई की ब्रांडिंग देखने को मिल जाती है और इसकी सीट काउल के ऊपर भी आपको ग्राफिक्स की पट्टी देखने को मिल जाती है। ओवरऑल इसके जो ग्राफिक्स हैं वो काफ़ी ज़्यादा शानदार यहाँ पर आपको देखने को मिल जाते हैं। अब हम बात करें hf 100 के बारे में तो नीचे की जो थीम है वो आपको ब्लैक कलर की मिलती है ओवरऑल और यहाँ से आप देख सकते हैं। और इसकी फ्यूल टैंक के ऊपर आपको हीरो का स्टिकर मिल जाता है और छोटे से यहाँ पर आपको फ्यूल टैंक के ऊपर ग्राफिक्स मिलते हैं और इसके टूल बॉक्स के ऊपर आपको कोई भी ब्रांडिंग देखने को नहीं मिलती है, जैसे पावर स्टार्ट की, और यहाँ पर आपको hf 100 का ग्राफिक्स देखने को मिल जाता है। और यहाँ से आप इसके इंजन के कलर को देख सकते हैं और इसके पीछे की साइड में सीट काउल के ऊपर भी आपको कोई भी ग्राफिक्स की पट्टी नहीं मिलती है और सीट की जो क्वालिटी और जो कुशनिंग है दोनों में आपको सेम देखने को मिल जाती है। अब चलते हैं इसके पीछे की साइड में तो इसके hf 100 के पीछे की साइड में आपको जो है जो ग्रैब हैंडल मिलता है वो आपको पाइप वाला मिलता है, जबकि अगर आप hf deluxe को देखोगे तो यहाँ पर आपको ग्रैब हैंडल आपको एल्यूमिनियम का मिलता है सिल्वर फिनिश के साथ। और इसका जो पीछे वाला जो पोर्शन है वो आपको सेम देखने को मिल जाता है, जैसे कि इसकी जो टेल लाइट है और हीरो की ब्रांडिंग और इंडिकेटर आपको सेम देखने को मिल जाते हैं, जैसा कि आपको hf 100 में भी यहाँ भी आपको देखने को मिल जाते हैं। अब बात करें hf deluxe के बारे में तो इसके गियर का जो लीवर है वो आपको क्रोम फिनिश में मिलता है और यहाँ पर आपको साइड स्टैंड के ऊपर एक सेंसर भी मिलता है, जैसा कि ये hf deluxe का i3s model है। और इंजन का जो कलर है और जो पावर है वो आपको सेम मिलती है और यहाँ पर आपको क्रोम फिनिश के साथ लेग गार्ड भी देखने को मिल जाता है। अगर हम बात करें hf 100 के बारे में तो यहाँ पर आपको गियर लीवर आपको ब्लैक कलर का मिलता है और साइड स्टैंड के ऊपर आपको कोई भी सेंसर नहीं मिलता है। यहाँ भी आपको कोई भी स्टिकरिंग और ग्राफिक्स की पट्टी नहीं मिलती है और यहाँ से आप इसके इंजन के कलर को देख सकते हो जो आपको सेम मिल जाता है hf deluxe में और hf 100 में, और यहाँ पर आपको कोई भी लेग गार्ड नहीं मिलता है।
अब हम बात करें इसकी मीटर कंसोल की, तो hf deluxe का ये मीटर कंसोल है और यहाँ पर आपको साइड स्टैंड की इंडिकेशन लाइट, i3s की इंडिकेशन लाइट देखने को मिल जाती है। जैसा कि ये i3s वाला मॉडल है, यहाँ पर आपको i3s की बटन भी मिलती है और यहाँ पर आपको सेल्फ का स्विच भी मिलता है और क्रोम की आपको हैंडल बार रॉड मिलती है। और अगर हम बात करें hf 100 के बारे में तो यहाँ पर आपको i3s की इंडिकेशन लाइट और साइड स्टैंड की इंडिकेशन लाइट नहीं मिलती है। बाकी ओवरऑल फीचर यहाँ पर आपको सेम मिलते हैं। हैंडल बार रॉड यहाँ पर आपको ब्लैक कलर की मिल जाती है और यहाँ पर इसके स्विचेस की बात करें तो यहाँ पर आपको i3s का स्विच और सेल्फ का स्विच नहीं मिलता है। जैसा कि ये hf 100 में आपको ओनली kick start का ऑप्शन मिलता है दोस्तों, जैसा कि यहाँ से आप देख सकते हैं। अब इन दोनों के वेट में भी आपको अंतर देखने को मिलता है। hf 100 का जो कर्व वेट है वो 110 केजी का दिया गया है और hf deluxe का जो वेट है वो 112 केजी का दिया गया है। दोनों में 2 केजी का अंतर आपको मिलता है। अब दोनों के प्राइस की बात करें तो hf 100 की जो ऑन रोड कीमत है वो छियासठ हज़ार नौ सौ रुपये की है और H F deluxe i three S variant की जो ऑन रोड कीमत है सेल्फ स्टार्ट के साथ अठहत्तर हज़ार चार सौ रुपये की है। जबकि अगर आप hf deluxe लेते हो kick start वाला मॉडल तो उसकी जो कीमत है वो hf 100 से दो से ढाई हज़ार रुपये ज़्यादा है। उसी के हिसाब से hf 100 में जो है कम फीचर दिए गए हैं, जो कि hf 100 एक लो बजट की बाइक है और ये आपको लेनी चाहिए या नहीं मैं आपको बता देता हूँ। तो दोस्तों अगर आपका जो बजट है वो बहुत ही ज़्यादा कम है और आप एक kick start वाली बाइक लेना चाहते हो और आपका जो आना जाना है वो पाँच से दस किलोमीटर का है, तो आपको सेल्फ स्टार्ट वाला मॉडल नहीं लेना चाहिए, आपको जो है kick start वाला मॉडल लेना चाहिए, वो आपके लिए ज़्यादा कंफर्टेबल रहेगा दोस्तों। अब सेल्फ स्टार्ट के बारे में बात करें तो दोस्तों अगर आपको जो है 50 से 100 किलोमीटर का अगर आपका आना जाना है या आप जो है मार्केटिंग में यूज करते हो बाइक को, तो आपको जो है वो सेल्फ स्टार्ट वाली बाइक ही लेनी चाहिए, चाहे वो किसी भी कंपनी की हो। दोस्तों इस वीडियो में मैंने आपको ऑन रोड प्राइस बताया है CYNOSURE HERO मध्यम ग्राम कोलकाता शोरूम का। शोरूम की सारी जानकारी आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। अदर स्टेट वाले बिल्कुल भी टेंशन ना लें, आप अपनी सिटी का नाम कमेंट कर देना, मैं आपको आपकी सिटी का ऑन रोड प्राइस रिप्लाई करके बता दूंगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें, कमेंट करें। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर दबा देना। Thank you दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में।